हेलो एवरीवन, कैसे हैं आप सब? एक बार पुनः Shiv Coaching Classes पर स्वागत है। उम्मीद करता हूं आप सब अच्छे होंगे, मस्त होंगे, बेहतर होंगे, आपकी पढ़ाई बेहतर चल रही होगी। Class-12th Physics Ncert में Chapter-9 चल रहा है, जिसमें आज बात करेंगे बच्चों पूर्ण आंतरिक परावर्तन के बारे में। इसके बाद बच्चों हमारा टॉपिक रहेगा क्रांतिक कोण और अपवर्तनांक में क्या संबंध रहता है। साथ में देखेंगे क्रांतिक कोण की निर्भरता, क्रांतिक कोण की परिभाषा। तो आप लोगों से गुजारिश है कि अंत तक जरूर देखिएगा। ये आज का लेक्चर काफी महत्वपूर्ण है और हमेशा एग्जाम में पूछा जाता है। और बच्चों अभी तक आपने Class-12th Physics या केमिस्ट्री या बायोलॉजी का नोट्स नहीं लिए हैं तो नोट्स जरूर ले लें, क्योंकि हमारे Shiv Coaching Classes के माध्यम से प्रॉपर रूप से ऑल चैप्टर के नोट्स दिए जाते हैं। प्रॉपर तैयारी के लिए प्रॉपर नोट्स की जरूरत होती है, जो कि आपके लिए काफी हेल्पफुल होगी। चलिए शुरू करें बच्चों। सबसे पहले बात करेंगे क्रांतिक कोण, क्योंकि भाई क्रांतिक कोण जब तक आप नहीं समझोगे तब तक पूर्ण आंतरिक परावर्तन नहीं समझोगे। अच्छा, ये परावर्तन क्या होता है? परावर्तन तो है कि मान लीजिए प्रकाश का किसी सतह से टकराकर उसी माध्यम में वापस लौटना, ये आपका परावर्तन है। लेकिन यहां पर पढ़ेंगे बच्चों पूर्ण आंतरिक परावर्तन। तो जब भी बच्चों प्रकाश किरण एक माध्यम से दूसरे माध्यम में जाती है, जैसे यहां पर देखिए सघन है, ये विरल है, एक माध्यम से दूसरे माध्यम में जाती है तो अपने मार्ग से विचलित होती है। यह परिघटना आपका अपवर्तन कहलाता है। समझने की कोशिश करिएगा, पूरा डाउट क्लियर करेंगे। जब प्रकाश किरण एक माध्यम से दूसरे माध्यम में जाती है बच्चों तो अपने मार्ग से विचलित होती है, यह परिघटना प्रकाश का अपवर्तन कहलाता है। क्या कहलाता है बच्चों? अपवर्तन। और जब प्रकाश किरण सघन से विरल में जाती है तो अभिलंब से दूर हटती है, अभिलंब से दूर हटती है। और वहीं अपोजिट में आपको मैंने समझाया था कि यदि कोई प्रकाश किरण विरल से सघन में जाती है तो अभिलंब के पास आती है। अब बच्चों अपवर्तन की क्रिया हो रही है, सघन से हम विरल में प्रकाश किरण को भेज रहे हैं, तो जैसे जैसे यहां पर आपतन कोण का मान बढ़ाएंगे तो अपवर्तन कोण का मान भी बढ़ता जाएगा। नोट करिएगा बात को। भाई मैंने कहा कि सघन से विरल में प्रकाश किरण जाएगी तो अभिलंब से दूर हटेगी, और जैसे जैसे हम आपतन कोण का मान बढ़ाएंगे वैसे वैसे अपवर्तन कोण का मान बढ़ता जाएगा। बच्चों समझने की कोशिश करिएगा, एक छोटा सा डायग्राम बनाता हूं, ठीक है। अब मान लीजिए प्रकाश किरण इस तरीके से गई, तो भाई ये अभिलंब, ये आपका आपतन कोण है, अभिलंब से थोड़ा सा दूर हट गया, तो बच्चों ये आपका अपवर्तन कोण है। अब दूसरे स्थिति में ये कहा गया कि थोड़ा सा ये आपका अभिलंब है, आपतन कोण के और मान को बढ़ा दो, आपतन कोण का मान और हमने बढ़ा दिया, तो ये बिल्कुल इतना हो गया बच्चों, ये अपवर्तन कोण और बढ़ गया ना, आपतन कोण का मान बढ़ाते गया और बच्चों ये अपवर्तन कोण का मान भी क्या होता है, बढ़ते जाता है। क्यों? क्योंकि आपको पता है कि जब सघन माध्यम से विरल माध्यम में कोई प्रकाश किरण जाती है बच्चों तो अभिलंब से दूर हटती है। अब एक ऐसी स्थिति आती है, एक ऐसी स्थिति आती है कि ये आपका आपतन कोण था और अपवर्तन कोण लगभग 90 डिग्री हो जाता है। कितना बच्चों? 90 डिग्री हो जाता है। तब इस आपतन कोण को हम क्या बोलते हैं? क्रांतिक कोण। ठीक है बच्चों, समझिएगा कि आपतन कोण का वह मान जिस मान पर अपवर्तन कोण का मान 90 डिग्री हो जाता है बच्चों, इस स्थिति में जो आपतन कोण है वो क्रांतिक कोण कहलाता है। फिर से समझना भाई, ये मेन मुद्दे की बात होती है। मैंने ये कहा कि जब प्रकाश किरण एक माध्यम से दूसरे माध्यम में जाती है तो अपने मार्ग से विचलित होती है, सघन से जब विरल में जाती है तो अभिलंब से दूर हटती है। इसके कोण को हम बढ़ाते जाएं, बढ़ाते जाएं, बढ़ाते जाएं तो एक ऐसी स्थिति आएगी कि जो आपका अपवर्तन कोण है आर का मान 90 डिग्री हो जाएगा, ये 90 डिग्री। तो जिस आपतन कोण पर, सघन माध्यम के जिस आपतन कोण पर विरल माध्यम का अपवर्तन कोण 90 डिग्री हो जाता है, उस कोण को हम क्रांतिक कोण कहते हैं। लिखो परिभाषा जिन बच्चों को लिखना है कि सघन माध्यम के उस आपतन कोण को जिसके संगत विरल माध्यम में अपवर्तन कोण का मान 90 डिग्री हो जाता है, क्रांतिक कोण कहलाता है, जिसे बच्चों हम आईसी से प्रदर्शित करते हैं। किसी को कोई प्रॉब्लम? ठीक है बच्चों, कोई दिक्कत तो नहीं है। फिर से समझना कि किसी भी सघन माध्यम में आपतन कोण को जिसके संगत विरल माध्यम में अपवर्तन कोण 90 डिग्री हो जाता है, ये क्रांतिक कोण कहलाता है, आईसी से दर्शाते हैं। और जैसे ही इस आपतन कोण का मान क्रांतिक कोण से भी ज्यादा बढ़ा देते हैं तो प्रकाश किरण अब दूसरे माध्यम में न जाकर उसी माध्यम में वापस आ जाती है। तो अब ये आपकी परिघटना पूर्णांतरिक परावर्तन कहला जाता है। देखो भाई, क्रांतिक कोण से रिलेट करना है पूर्णांतरिक परावर्तन। मैंने कहा एक ऐसा कोण जिस कोण पर, जिस आपतन कोण पर अपवर्तन कोण का मान 90 डिग्री होता है, वो आपका क्रांतिक कोण यानी सघन माध्यम से विरल माध्यम में प्रकाश किरण जा रही है। तो सघन माध्यम में आपतन कोण का वह मान जिस कोण पर विरल माध्यम में अपवर्तन कोण 90 डिग्री हो जाता है, तो वो बच्चों आपका क्या कहलाएगा, आपतन कोण क्रांतिक कोण कहलाएगा। लेकिन जैसे ही कोण का मान क्रांतिक कोण से भी और बढ़ा दिया जाए तो प्रकाश किरण दूसरे माध्यम में न जाकर पुनः उसी माध्यम में वापस लौट आती है। यह परिघटना पूर्ण आंतरिक परावर्तन कहलाता है। अब आपको समझ में आ गया होगा, परिभाषा देख लो कि जब कोई प्रकाश किरण सघन माध्यम से विरल माध्यम में प्रवेश करती है और आपतन कोण का मान क्रांतिक कोण के मान से भी अधिक हो जाए, भाई क्रांतिक कोण पर अपवर्तन कोण 90 डिग्री होता है, लेकिन जब क्रांतिक कोण से भी ज्यादा आपतन कोण का मान बढ़ा दें तो प्रकाश किरण विरल माध्यम में प्रवेश करने के बजाय सघन माध्यम में ही परिवर्तित होकर आ जाता है। इस घटना को हम पूर्ण आंतरिक परावर्तन कहते हैं। बताओ बच्चों, किससे ना बनेगा ऐसा परिभाषा, किससे नहीं बनेगा? बहुत सिंपल है, बन ही जाएगा। ठीक है, कोई दिक्कत तो नहीं है। अब आपने परावर्तन पढ़ा था, परावर्तन की सतह से टकराकर प्रकाश वापस आ जाए, लेकिन यह कंडीशन है कि आपतन कोण, ये जो आई का मान है वो क्रांतिक कोण से अधिक होने पर प्रकाश किरण दूसरे माध्यम यानी विरल माध्यम में न जाकर उसी माध्यम में वापस लौट आती है। इस परिघटना को हम क्या बोलते हैं? पूर्ण आंतरिक परावर्तन। पूर्ण आंतरिक परावर्तन के दो शर्त हैं बच्चों, प्रकाश किरण सघन से विरल में जाना चाहिए। ठीक है, फिर समझना, प्रकाश किरण सघन से विरल में जाना चाहिए और आपतन कोण का मान क्रांतिक कोण से सदैव अधिक होना चाहिए। क्रांतिक कोण के बराबर होगा तब तो ये 90 डिग्री पर होगा, वापस आएगा ही नहीं। तो आपतन कोण का मान क्रांतिक कोण के मान से अधिक होना चाहिए। नोट कर लेना, पहला पूर्ण आंतरिक परावर्तन की शर्त है प्रकाश किरण को सघन से विरल में जानी चाहिए बच्चों, और दूसरा कंडीशन है कि आपतन कोण का मान क्रांतिक कोण से अधिक होना चाहिए। नोट कर लिया आपने। चलिए बात करते हैं बच्चों क्रांतिक कोण और अपवर्तनांक में संबंध। मान के चलते हैं कि हमारे पास आ, कोई प्रकाश किरण एक माध्यम सघन से विरल में जाती है, सघन से विरल में जाएगी, इसका मतलब जैसे जैसे जल से हम आ, एयर में कर दें बच्चों, या कि मान लीजिए आप ग्लास से एयर में कर दो, जो आपकी इच्छा है उसके आधार पर आप कर सकते हो। जरूरी नहीं रहता कि हम सघन माध्यम यहाँ पर ग्लास ही लें, आप वाटर भी ले सकते हो। कुछ बुक में आपका वाटर लिखा रहेगा, कुछ बुक में आपका ग्लास लिखा रहेगा, तो आप परेशान मत होना। हम मान के चलते हैं सघन माध्यम से विरल माध्यम प्रकाश जा रही है। तब आप लोगों ने स्नेल का नियम तो पढ़ा होगा। स्नेल का नियम क्या कहता है? आपतन कोण की ज्या और अपवर्तन कोण की ज्या में एक निश्चित अनुपात होता है। समझना बच्चों, वो अब आपका अपवर्तनांक कहलाता है। यही तो है ना स्नेल का नियम। भाई देखो, मैं ये कह रहा हूं कि प्रकाश किरण, ये कांच है बच्चों, ठीक है, प्रकाश किरण ये आपका आपतन कोण है और ये थोड़ा सा अभिलंब से दूर हटेगा, ये आपका अपवर्तन कोण है। तो भाई साहब यहाँ पे जो अपवर्तनांक होगा तो कहां से जा रहा बच्चों? कांच से। कांच से प्रवेश करे प्रकाश किरण, तो कांच से एयर में, क्योंकि भाई साहब यहाँ पर हम क्रांतिक कोण तभी लगाएंगे जब सघन से विरल माध्यम में। तो इसका फार्मूला होता है आपतन कोण की ज्या और अपवर्तन कोण की ज्या में एक निश्चित अनुपात होता है। ये अपवर्तन का नियम है जिसे स्नेल का नियम कहते हैं बच्चों, ठीक है। अब मान के चलते हैं कि एक ऐसी स्थिति हो कि जो आई का मान है बच्चों क्रांतिक कोण के बराबर हो, मतलब आई जो है वो आईसी के बराबर हो, तब आर का मान कितना होगा बच्चों, 90 डिग्री होगा। यानी जब कोण आपका क्रांतिक कोण, आपतन कोण जो है क्रांतिक कोण के बराबर हो जाए, आपतन कोण जो है बच्चों क्रांतिक कोण के बराबर हो जाए, तब अपवर्तन कोण 90 डिग्री होगा। तो जी म्यू ए बराबर कितना हो जाए, हो जाएगा बच्चों, साइन आई के जगह आई सी कर सकते हैं और साइन आर के जगह साइन 90 डिग्री कर, 90 डिग्री कर सकते हैं। साइन 90 डिग्री, डिग्री कर सकते हैं कि नहीं, आई सी भी लिख सकते हो या इसे सी भी लिख सकते हो, कुछ बुक में इसे सी भी लिखा जाता है। तो परेशान मत होना कि सर हमारे बुक में आई सी लिखा है, आपने सी लिखा दिया। अब साइन 90 का मान एक होता बच्चों, तो जी म्यू ए बराबर आपका आ गया है साइन सी बटा एक, और एक का कोई वैल्यू होता नहीं बच्चों, तो ये हो गया जी म्यू ए बराबर साइन सी। ठीक है, ये भी एक आपका संबंध है बच्चों, इसमें कोई परेशान होने की जरूरत नहीं है। यदि इसका माध्यम उलट दूं बच्चों तो ए म्यू जी कर दूं तो ये उल्टा हो जाएगा वन अपान साइन सी, क्योंकि ये व्युत्क्रम होते हैं। तो ये ए म्यू जी बराबर आपका हो जाएगा कॉसेक सी, क्या हो जाएगा कॉसेक सी। अब आपको लगेगा सर कहाँ से बता दिए, कुछ समझ में नहीं आया, कुछ फंडा क्लियर नहीं हुआ। देखो बच्चों आपको स्टेप बताता हूं। चूंकि उत्क्रमणीयता का सिद्धांत आपने पढ़ा है कि जी म्यू ए बराबर होता है one upon A mu G, one upon A mu G, ये उत्क्रमणीयता का सिद्धांत है, उत्क्रमणीयता का सिद्धांत है। आप चाहते बच्चों तो आप यहां पर ऐसा भी लिख सकते थे, इसके जगह one upon A mu G बराबर साइन सी, और जब ये ऊपर जाता बच्चों तो ए म्यू जी बराबर वन अपान साइन सी। ठीक है, तो ए म्यू जी बराबर कॉसेक सी। बस यही चीज तो मैं आपको समझा रहा हूं, यही तो है भाई साहब क्रांतिक कोण और अपवर्तनांक में संबंध, यही तो है भाई साहब, कोई दिक्कत है नहीं। तो लिखने का तरीका पूरा आपको यहाँ पे प्रोवाइड किया जाता है, परेशान मत होना। ठीक है, प्रकाश किरण सघन माध्यम से विरल माध्यम में जाती है बच्चों, तो ये आपका आ, किसके माध्य, किस सूत्र से ये लग गया, स्नेल के नियम से, कांच से एयर में जा रहा है तो साइन आई बटा साइन आर. अब ये बोला गया कि आपतन कोण कितना हो यदि क्रांति कोण के बराबर होगा तो अपवर्तन कोण 90 डिग्री होगा, ये तो सबको पता है। ठीक है, आपतन कोण का मान यदि क्रांतिक कोण के बराबर हो तो अपवर्तन कोण 90 डिग्री है, तो पहले बताया। तो भाई आई की जगह सी लिख दिया और अपवर्तन कोण 90, साइन 90 का मान एक होता है। अब बच्चों आप लोगों ने पढ़ा है, क्या पढ़ा है कि जी म्यू ए का उल्टा करेंगे तो ए म्यू जी, उल्टा है बच्चों, एक बटा है तो उल्टा है भाई, उत्क्रमणी का, उत्क्रमणीयता का सिद्धांत यही कहता है। अब बच्चों यहां पर मैं वैल्यू पुट कर दूं, जी म्यू ए के जगह एक बटा ए म्यू जी कर दूं, ठीक है, जब इसको ऊपर ले जाऊंगा तो ये नीचे आएगा, एक बटा साइन सी का कॉसेक सी, बस ये फार्मूला है। निर्भरता बच्चों आप लोग दो तीन निर्भरता है जिसे आप लोग तैयार कर लेना। पहला है रंग पर, ठीक है, बैंगनी रंग के लिए अपवर्तनांक सर्वाधिक होता है तो क्रांतिक कोण का मान बैंगनी रंग के लिए सबसे कम और लाल रंग के लिए अपवर्तनांक सबसे कम होता है। ये चीज आपको लिखना है तो लिख सकते हैं।
कभी-कभी ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन पूछा जाता है कि बैंगनी रंग के लिए अपवर्तनांक सर्वाधिक होता है और लाल रंग के लिए अपवर्तनांक कम होता है, बताइए, है ना। तो ये आपको नोट रखना है कि किस रंग के लिए अपवर्तनांक ज्यादा होता है। सघन और विरल माध्यम के जोड़े पर बच्चों, भाई सघन माध्यम विरल माध्यम के जोड़े पर क्रांतिक कोण का मान निर्भर करेगा, इसलिए सघन माध्यम और विरल माध्यम के जोड़े पर भी निर्भर करता है। और तीसरा ताप पर, ताप बढ़ाने पर माध्यम का अपवर्तनांक क्या होता है, घटता है और क्रांतिक कोण का मान बढ़ता है, एक दूसरे के व्युत्क्रमी होते हैं। तो ये आपको यदि निर्भरता तैयार करना है, कुछ चीजें क्या है बच्चों पढ़ना पड़ेगा, एक दो बार पढ़ोगे, थ्योरम मैंने समझा दिया है, बाकी एक दो बार इसे पढ़ोगे आसानी से याद हो जाएगा। बाकी आप लोग चैनल पे पहली बार आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर ही दीजिएगा, ठीक है। और आप लोगों से गुजारिश है कि नोट्स नहीं लिए तो नोट्स जरूर ले लें, ठीक है बच्चों, क्योंकि नोट्स आपको प्रॉपर दिया जाता है, आप परेशान ना हो, है ना, नोट्स लेकर प्रॉपर तैयारी करें। फिलहाल अभी के लिए इतना ही। जय हिंद, वंदे मातरम।